आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। अठारह वर्ष से अधिक आयु वर्ग के लिए सरकारी केंद्रों पर निशुल्क राष्ट्रव्यापी कोविड टीकाकरण अभियान जारी है। युवा श्रोताओं से हमारी अपील है कि कोविड रोधी टीका जरूर लगवाएं और अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित करें। कोविड स्वास्थ्य के लिए खतरा बना हुआ है, ऐसे में एहतियाती उपायों के पालन में कोताही न बरतें। जब तक जरूरी न हो घर से बाहर न निकलें और तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएं, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोएं और साफ सफाई रखें और टीका अवश्य लगवाएं। कोविड से संबंधित जानकारी देने और उनके मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। इसका नंबर है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पांच। अब इस बुलेटिन के समाचार, पहले मुख्य समाचार। प्रदेश में कल से स्कूल फिर खुलेंगे, कक्षा नौवीं से बारहवीं तक की कक्षाएं लगेंगी। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज सुबह 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। ओलंपिक में भारत की पीवी सिंधु इजराइल की खिलाड़ी के विरुद्ध आज बैडमिंटन में अपना अभियान शुरू करेंगी। और मानसून सक्रिय होने के बाद प्रदेश के कई जिलों में हो रही है झमाझम बारिश। राजधानी भोपाल में भी रात भर हुई वर्षा। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में कल से स्कूल खुल रहे हैं। स्कूल शिक्षा विभाग ने प्रदेश के सभी स्कूलों में मौजूदा शिक्षा सत्र के लिए कल 26 जुलाई से कक्षा नौवीं से बारहवीं तक की कक्षाएं प्रारंभ करने के लिए निर्देश जारी किए हैं। विद्यार्थियों के भविष्य और सुरक्षा के मद्देनजर कोविड के दिशा निर्देशों का पालन करते हुए स्कूल खोले जा रहे हैं। आदेश में कहा गया है कि सप्ताह में दो दिन सोमवार और गुरुवार को बारहवीं की कक्षाएं और मंगलवार और शुक्रवार को ग्यारहवीं की कक्षाएं लगाई जाएंगी। दसवीं कक्षा के लिए बुधवार और नौवीं कक्षा के लिए शनिवार का दिन तय किया गया है। राज्य सरकार ने स्कूल कॉलेज में शिक्षकों और कर्मचारियों के लिए भी वैक्सीनेशन अनिवार्य कर दिया है। इसके लिए 26 से 31 जुलाई तक विशेष टीकाकरण अभियान संचालित किया जाएगा। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज सुबह 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। यह मासिक रेडियो कार्यक्रम की उन्यासीवीं कड़ी होगी। आकाशवाणी और दूरदर्शन के समूचे नेटवर्क पर इसका प्रसारण होगा। यह आकाशवाणी समाचार की website W W W dot news on A I R dot com और news on A I R mobile app पर भी उपलब्ध रहेगा। आकाशवाणी, दूरदर्शन समाचार, प्रधानमंत्री कार्यालय और सूचना और प्रसारण मंत्रालय के यूट्यूब चैनलों पर भी यह कार्यक्रम सीधा प्रसारित होगा। हिंदी में प्रसारण के तुरंत बाद आकाशवाणी से इस कार्यक्रम का क्षेत्रीय भाषाओं में भी प्रसारण होगा। क्षेत्रीय भाषाओं में कार्यक्रम रात आठ बजे फिर से सुना जा सकता है।
भारत के कोविड रोधी टीकाकरण के तहत अब तक तिरतालीस करोड़ से अधिक टीके लगाए जा चुके हैं, जो कि एक नया रिकॉर्ड है। देश में अब तक तिरतालीस करोड़ छब्बीस लाख पांच हजार पांच सौ सड़सठ टीके लग चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि टीकाकरण का नया चरण 21 जून से जो शुरू हुआ था और कल वैक्सीन की करीब छियालीस लाख डोज लगा दी गई। मंत्रालय ने यह भी बताया कि कल 18 से 44 आयु वर्ग में 22 लाख अस्सी हजार से अधिक लोगों को पहली डोज, जबकि दो लाख बहत्तर हजार लोगों को दूसरी डोज दी गई। इस तरह सैंतीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में टीकाकरण के तीसरे चरण की शुरुआत के बाद से 18 से 44 वर्ष के आयु वर्ग के तेरह करोड़ सतहत्तर लाख से अधिक लोगों को पहली, जबकि साठ लाख छियालीस हजार से अधिक लोगों को दूसरी डोज दी गई है। तीन राज्यों यानी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश में इस आयु वर्ग में कोविड रोधी वैक्सीन की एक करोड़ से अधिक डोज दी जा चुकी है। आंध्र प्रदेश, असम, छत्तीसगढ़, दिल्ली, हरियाणा, झारखंड, केरल, तेलंगाना, हिमाचल प्रदेश, ओडिशा, पंजाब, उत्तराखंड और पश्चिम बंगाल में 18 से 44 आयु वर्ग के 10 लाख से अधिक लोगों को पहली डोज दी जा चुकी है।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आपका स्वागत है। ओलंपिक में बैडमिंटन में भारत की पीवी सिंधु इजराइल की खिलाड़ी के विरुद्ध आज अपना अभियान शुरू करेंगी। यह मैच अब से कुछ देर बाद शुरू होगा। सिंधु ने रियो ओलंपिक में रजत पदक हासिल किया था। आकाशवाणी से टोक्यो ओलंपिक में महिला सिंगल्स बैडमिंटन ग्रुप के भारतीय खिलाड़ियों के मैच का हिंदी और अंग्रेजी में आंखों देखा हाल आज सुबह सात बजे से आठ बजे तक या खेल समाप्त होने तक प्रसारित किया जाएगा। पुरुष डबल्स बैडमिंटन ग्रुप मैच में भारतीय खिलाड़ियों के मैच का भी प्रसारण कल सुबह नौ बजे से सुबह दस बजे तक या खेल समाप्त होने तक होगा। यह यूट्यूब, डीटीएच और news on AIR mobile app पर भी प्रसारित किया जाएगा। दूसरी ओर कल ओलंपिक खेलों में भारत ने अच्छी शुरुआत की। भारोत्तोलक मीराबाई चानू ने देश के लिए पहला पदक जीता और उन्होंने उनचास किलोग्राम भार वर्ग की क्लीन एंड जर्क स्पर्धा में 202 किलोग्राम वजन उठाकर रजत पदक जीत लिया। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और खेल मंत्री ने चानू को उनकी शानदार सफलता के लिए बधाई दी है। वहीं टेबल टेनिस में भारत के सुमित नागल ने पुरुष सिंगल्स के पहले मैच में उज्बेकिस्तान के डेनिस इस्तोमिन को हराया। महिला सिंगल्स में मनिका बत्रा ने इंग्लैंड की खिलाड़ी को हराकर दूसरे दौर में प्रवेश कर लिया। पुरुष बैडमिंटन में चिराग शेट्टी और रंकी रेड्डी ने ग्रुप ए के पुरुषों के डबल्स मैच में चीनी जोड़ी को हराया। वहीं पुरुष सिंगल्स मुकाबले में साई प्रणीत हार गए। पुरुष हॉकी में भारत ने पूल ए में खेलते हुए न्यूजीलैंड को तीन दो से पराजित किया।
मध्यप्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित राज्य सेवा और राज्य वन सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2020 का आयोजन आज किया जा रहा है। यह परीक्षा दो सत्रों में प्रदेश के सभी बावन जिला मुख्यालयों पर एक साथ आयोजित की जाएगी। परीक्षा में तीन लाख चवालीस हजार चार सौ इक्यानवे परीक्षार्थी शामिल होंगे। इसके लिए एक हजार से अधिक परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। आयोग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार पहला सत्र सुबह दस बजे से दोपहर बारह बजे तक और दूसरा सत्र दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट से शाम चार बजकर पंद्रह मिनट तक आयोजित किया जाएगा। सभी मुख्यालयों पर कोविड नाइन्टीन संक्रमित परीक्षार्थियों के लिए पृथक से परीक्षा केंद्रों की व्यवस्था की गई है। अब बात मौसम की। बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का क्षेत्र बन जाने से प्रदेश के अधिकतर हिस्सों में पिछले दो दिनों से बारिश हो रही है। राजधानी भोपाल में कल रात रुक रुक कर बारिश होती रही। उज्जैन के आसपास के इलाकों में तेज बारिश होने से कल रामघाट पर सभी छोटे बड़े मंदिर डूब गए थे। डिंडोरी में सिलगी और सिलहटी नदी को जोड़कर बने बिलगढ़ बाँध से पानी छोड़ा गया। रतलाम के सैलाना का प्रसिद्ध केदारेश्वर झरना अपने पूरे वेग के साथ बहने लगा है। पन्ना जिले में भी बारिश हो रही है। यहां बिजली गिरने के चार अलग अलग घटनाओं में पांच लोगों की मृत्यु हो गई और अठारह अन्य घायल हो गए। जिला कलेक्टर ने बताया कि पिछले दो दिनों से जिले में बादल छाए हुए हैं और रुक रुक कर बारिश हो रही है। इस दौरान उरेहा, पिपरिया, दौंद, चौमुखा और सिमरा खुर्द गांव में बिजली गिरने की कुछ घटनाएं भी हुई। राज्य ही नहीं पूरे देश में हो रही बारिश के चलते रेल और सड़क यातायात भी प्रभावित हुआ है। मौसम विभाग ने प्रदेश के दस जिलों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। बुलेटिन में अब कुछ समाचार संक्षेप में। पूरे प्रदेश में कल गुरु पूर्णिमा का पर्व परंपरा और श्रद्धा के साथ मनाया गया। कई स्थानों पर गुरु वंदना के कार्यक्रम भी आयोजित किए गए। छतरपुर के बक्सवाहा जंगल में मानव सभ्यता के इतिहास को समेटे दुर्लभ रॉक पेंटिंग मिली है। ये 25 से तीस हजार साल पुरानी बताई जा रही है। और होशंगाबाद जिले के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र डोलेरिया के ग्राम पांजरा कला में यूनिसेफ की राज्य स्तरीय टीम ने कल हेल्थ एवं वेलनेस सेंटर और आंगनवाड़ी केंद्र का दौरा किया। अंत में बुलेटिन की मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश में कल से स्कूल फिर खुलेंगे। कक्षा नौवीं से बारहवीं तक की कक्षाएं लगेंगी। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज सुबह ग्यारह बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम के द्वारा अपने विचार साझा करेंगे। ओलंपिक में भारत की पीवी सिंधु इजराइल की खिलाड़ी के विरुद्ध आज बैडमिंटन में अपना अभियान शुरू करेंगी और मानसून सक्रिय होने के बाद प्रदेश के कई जिलों में हो रही है झमाझम बारिश। राजधानी भोपाल में भी रात भर हुई वर्षा। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।